बच्चों देखो ज्ञान बढ़ाओ, पढ़ते जाओ बढ़ते जाओ। शिक्षा दर्शन। जी हाँ, पढ़ाई के साथ मस्ती भी। यह शिक्षा विभाग Rajasthan सरकार द्वारा बच्चों को टीवी के माध्यम से पढ़ाई का अपना एक अनूठा रोचक कार्यक्रम डीडी Rajasthan पर प्रसारित किया जा रहा है, जिसे सभी डीटीएच व केबल नेटवर्क के माध्यम से देखा जा सकता है। नाम है शिक्षा दर्शन। इसके अंतर्गत आप कक्षा एक से बारह तक वीडियो के माध्यम से अध्ययन कर सकते हैं। इस कार्यक्रम में आपको घर बैठे सप्ताह के प्रथम पाँच दिन सभी विषयों की विषय वस्तु अत्यंत रोचक तरीके से समझाई जाएगी तथा प्रत्येक शनिवार को विभिन्न क्षेत्रों जैसे करियर, क्राफ्ट, कला, जीवन कौशल से संबंधित जानकारी के साथ साथ मनोरंजक कहानियों व कठपुतली के खेल का भी आनंद ले सकेंगे। Rajasthan राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद Udaipur के तत्वावधान में इस कार्यक्रम के अंतर्गत कक्षा एक से बारह तक के लिए प्रतिदिन सवा तीन घंटे के लिए शैक्षिक प्रसारण किया जा रहा है, जिसमें कक्षा नौ से दस के लिए साढ़े बारह से डेढ़ बजे तक तथा कक्षा ग्यारह एवं बारह के लिए डेढ़ से ढाई बजे तक तथा कक्षा एक से पाँच के लिए तीन से साढ़े तीन बजे तक एवं कक्षा छः से आठ के लिए साढ़े तीन से सवा चार बजे तक शैक्षिक कार्यक्रम प्रसारित होगा।
बच्चों, आज हम पढ़ेंगे कक्षा नौ में हिंदी व्यवहारिक व्याकरण विषय में निबंध लेखन व कक्षा दस में गणित विषय में बहुपद अध्याय से द्विघात समीकरण भाग आठ।
जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, आज का हमारा जो टॉपिक है वो रहेगा निबंध लेखन। और ये निबंध लेखन किसके अंतर्गत आता है? रचना के अंतर्गत। भाग एक, डॉक्टर शंकर चौधरी आपके सर का नाम है। निबंध कैसे लिखे, निबंध लेखन करते समय कौन कौन सी सावधानियां बरतनी चाहिए, इस पर आज हम चर्चा करेंगे। देखिएगा, निबंध लेखन के लिए कुछ उपयोगी संकेत, मतलब अगर आप इन बातों को ध्यान में रखेंगे तो निबंध बहुत अच्छी तरह से लिख सकते हैं। जैसे निबंध लेखन का अभ्यास सरल और वर्णन प्रधान विषय से प्रारंभ करना चाहिए। अगर आप किसी भी विषय पर निबंध लिखना चाहते हैं तो निबंध लेखन का अभ्यास अपने आप में सरल होना चाहिए और वर्णन प्रधान विषय से प्रारंभ करना चाहिए। ऐसा नहीं है अपने लोग शुरुआत में लिखते हैं प्रस्तावना, तो प्रस्तावना की शुरुआत यदि जटिल विषय के साथ कर देंगे ना तो हम निबंध नहीं लिख पाएंगे। दूसरी बात, वर्णन प्रधान विषय से प्रारंभ करना चाहिए, तथ्य परक विषय नहीं होने चाहिए, डाटा बेस पर आधारित निबंध नहीं लिखा जाना चाहिए। चुने गए विषय पर विभिन्न लेखकों द्वारा लिखे गए निबंधों को ध्यान से पढ़ना चाहिए। मतलब जिस विषय पर आप निबंध लिखना चाहते हैं उस निबंध लिखने में कौन-कौन से लेखक ने क्या-क्या बातें कही है उन सबको ध्यान में रखना चाहिए।
विषय को कर्मानुसार उपशीर्षकों में बांट लेना चाहिए। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट बात है। ऐसा नहीं अपन निबंध लिख रहे हैं और निबंध लिखते समय ऐसा नहीं कि डायरेक्ट ही हम लिखने के लिए बैठ गए, बल्कि जैसे मान लीजिए कोई भी टॉपिक है, विज्ञान वरदान या अभिशाप, इसको आपको अलग-अलग भागों में बांटना पड़ेगा। सबसे पहले प्रस्तावना, फिर इसके बाद में विज्ञान वरदान, विज्ञान अभिशाप, विज्ञान का महत्व है और लास्ट में लिखना पड़ेगा उपसंहार। तो मेरा कहने का मतलब है कि पूरे के पूरे टॉपिक को अलग-अलग भागों में बांटकर अध्ययन करना चाहिए। निबंध का आकार बड़ा होना आवश्यक नहीं होता। निबंध है उसका आकार जरूरी नहीं है कि बड़ा हो, बल्कि ध्यान देने की आवश्यकता है उत्तर सीमा का आपको विशेष ध्यान रखना चाहिए। अगर मान लीजिए 200 शब्दों में आपसे निबंध लिखवाया जा रहा है तो 200 शब्दों का अमूमन भावार्थ ये होता है, एक पंक्ति में लगभग लगभग 10 शब्द आते हैं, तो 200 शब्दों का मतलब है 20 पंक्तियों में आपका निबंध समाप्त हो जाना चाहिए। अक्सर ये देखा जाता है कि विद्यार्थी निबंध के 5-5 पेज भर देते हैं, जो गलत है। उत्तर सीमा का आपको ध्यान देना ही चाहिए। अगर आप उत्तर सीमा से ज़्यादा लिख रहे हैं तो आप यूं समझ लीजिएगा कि आपके अंक काटे जाने की पूरी की पूरी संभावना है। इसलिए आप लोग अपने साथियों से ये कहते हुए अक्सर सुने जाते हैं कि मैंने तो निबंध में 5 पेज भरे थे, मेरे तो इतने कम नंबर आए। तो अति सर्वत्र वर्जित है, ज़्यादा भी हर जगह वर्जित है और कम भी हर जगह वर्जित है। जितना आपसे मांगा गया, अगर 300 शब्दों में तो 30 पंक्तियां, 400 शब्दों में तो 40 पंक्तियों में आपको निबंध लिखना चाहिए। निबंध का आकार बड़ा होना आवश्यक नहीं होता। सामग्री को तर्कपूर्ण और सुगठित रूप में प्रस्तुत किया जाना चाहिए। जो सामग्री है उसको एकदम सीक्वेंस के हिसाब से तर्कपूर्ण रूप में और सुगठित रूप में प्रस्तुत करना चाहिए। ये एक इंपॉर्टेंट बात है जो मैं आपको बता चुका हूं। कोई भी सामग्री हो, ऐसा नहीं है डायरेक्ट आप गाय पर निबंध लिख रहे हैं तो मतलब एक सामान्य निबंध है, उसको तर्क और वितर्क आपके विचार विमर्श के माध्यम से निबंध को लिखना चाहिए और सुगठित बहुत ही अच्छे तरह से उसका गठन करके निबंध को लिखा जाना चाहिए। पत्र पत्रिकाएं और पुस्तकों से विविध विषयों पर दी गई सुंदर उक्तियां और उदाहरणों का संग्रह करना चाहिए। आप चाहे तो किसी भी निबंध को लिख रहे हैं तो निबंध की शुरुआत आप महत्वपूर्ण लेखक और कवियों की पंक्तियों से कर सकते हैं। जैसे नारी वर्तमान समाज का एक भव्य स्वरूप कैसे, तो नारी के बारे में हम जयशंकर प्रसाद की पंक्तियों से शुरू कर सकते हैं। नारी तुम केवल श्रद्धा हो, विश्वास रजत नद पग तल पर, पीयूष स्रोत सी बहा करो जीवन के सुंदर समतल में, नारी तुम केवल श्रद्धा हो। यानी किसी भी महान लेखक और कवि की पंक्तियों से निबंध की शुरुआत कर सकते हैं।
किसी महान लेखक और कवि के कोटेशन, जैसे मान लीजिए छोटा सा उन्होंने कोई बात कही है, उसके माध्यम से निबंध की शुरुआत आप कर सकते हैं। अगर आप ऐसा करेंगे तो कहने का मतलब है परीक्षक के ऊपर आप अपना प्रभावी, प्रभावपूर्ण ढंग से अपना प्रभाव छोड़ पाएंगे। निबंध लिखते समय उचित स्थलों पर उन्हें उद्धृत करना अच्छा रहता है। उचित स्थलों पर उन्हें उद्धृत, उद्धृत का मतलब कहने का मतलब है उनको प्रसिद्ध करना, अंडरलाइन करना बहुत अच्छा रहता है। और इंपॉर्टेंट बात बताता हूं, निबंध लेखन के लिए, निबंध लेखन में, लेखन में, निबंध लेखन में आलंकारिक भाषा की कोई भी गुंजाइश नहीं है। आलंकारिक भाषा की गुंजाइश नहीं है, भाषा की कोई भी गुंजाइश नहीं। ये भी एक इंपॉर्टेंट बात मैंने आपको बता दी है, कोई भी गुंजाइश नहीं। निबंध लिखेंगे तो आलंकारिक भाषा की उसमें कोई भी गुंजाइश नहीं है, यानी ये कोई जरूरी नहीं है कि आप निबंध लिखते समय एक उच्च क्वालिटी की भाषा का प्रयोग करें, आलंकारिक भाषा का प्रयोग करें। और अगर आप ऐसा करेंगे ना तो पाठक श्रोता उसको समझ नहीं पाएगा, पढ़ नहीं पाएगा, तो आप कठिन काव्य के प्रेत हो जाएंगे। इसी प्रकार मैं बताता हूँ, आलंकारिक भाषा की कोई भी गुंजाइश नहीं है। और यहाँ हम लोग बात कर लेते हैं, पत्र लेखन में ज़्यादातर तत्सम शब्दावली का प्रयोग किया जाना चाहिए। तत्सम शब्दावली का प्रयोग, पत्र लेखन में तत्सम शब्दावली का प्रयोग किया जाना चाहिए, ये ध्यान देने की जरूरत है। तत्सम यानी संस्कृत से युक्त शब्दावली का प्रयोग पत्र लेखन के अंतर्गत किया जाना चाहिए। कोशिश ये रहनी चाहिए कि तद्भव शब्दों के प्रयोग से हो सके यथासंभव बचने का प्रयास करना चाहिए। इसी प्रकार हम लोग बात कर लेते हैं, वर्तनी शुद्धता पर भी बल देना चाहिए। वर्तनी शुद्धता पर बल दिया जाना चाहिए। इसका मतलब क्या है यह भी मैं आपको बता देता हूं। कहने का मतलब है कि अगर आप वर्तनी में या भाषा में अशुद्धता रखेंगे, लेखन कार्य में अशुद्धता रखेंगे, तो आप कितने भी अच्छे भावों को प्रकट करना चाह रहे हैं लेकिन वो भाव सही ढंग से प्रस्तुत नहीं पाएंगे। इसलिए वर्तनी शुद्धता पर बल दिया जाना बेहद आवश्यक है। अगर आप अशुद्ध लिखेंगे तो आप अच्छे और सच्चे निबंध लिखने का आपका कोई भी प्रयोजन सिद्ध नहीं हो पाएगा। अब मैंने कोशिश ये किया है कि आज तक प्रतियोगी परीक्षाओं में नहीं बल्कि एकेडमिक परीक्षाओं में जितने भी निबंध पूछे गए हैं या फिर आपके पाठ्यक्रम को आधार बनाकर जो प्रश्न, जो निबंध आपसे पूछा जा सकता है, उन्हीं निबंधों को मैं आपके सामने प्रारूप के तौर पर लेकर आया हूं ताकि आप निबंध किस प्रकार से लिख सकें। तो साथियों, जैसे निबंध है स्वच्छ भारत अभियान, और एक और बात बता देता हूं, जो समसामयिक यानी करंट मुद्दे पर, ज्वलंत मुद्दों पर जो निबंध हो उसको बेहतर ढंग से हम लोग लिख सकते हैं। स्वच्छ भारत अभियान, स्वच्छ भारत अभियान यदि इस विषय पर आपसे निबंध लिखने के लिए कहा जाए तो निबंध लिखते समय कौन-कौन सी बातें आपको ध्यान में रखनी चाहिए। तो अमूमन निबंध में पांच बिंदु होते हैं और प्रथम बिंदु प्रस्तावना ही होता है और अंतिम बिंदु होता है उपसंहार। प्रस्तावना का मतलब होता है भूमिका। किसी भी निबंध की क्या भूमिका होती है वो प्रस्तावना में आएगा। और उपसंहार के अंतर्गत आता है निष्कर्ष, ये भी ध्यान देने की आवश्यकता है, इसमें निष्कर्ष आएगा। स्वच्छ भारत अभियान संकेत बिंदु में आएगा प्रस्तावना, जिसे भूमिका कह सकते हैं, उपसंहार जिसको हम कह सकते हैं निष्कर्ष। स्वच्छ भारत का अभिप्राय स्वच्छता और स्वास्थ्य, लोगों की आदतें बदलने की क्या आवश्यकता है। कुल मिला के ये संकेत बिंदु है। यदि आप किसी भी निबंध को लिखें तो इनको आपको अलग-अलग भागों में बांट लेना चाहिए प्रत्येक निबंध के पार्ट को, और यहीं से शुरुआत करनी चाहिए। तो प्रस्तावना और लास्ट बिंदु होना चाहिए सभी में। उपसंहार का मतलब निष्कर्ष। स्वच्छ भारत का अभिप्राय, भारत एक प्राचीन देश है। प्रस्तावना में क्या लिखेंगे भाई? स्वच्छ भारत अभियान आ, केंद्र सरकार की एक महत्वाकांक्षी परियोजना है, मतलब भूमिका बनानी है। उसके बाद स्वच्छ भारत का क्या अभिप्राय है? भारत एक प्राचीन देश है। इस दुनिया में जितने भी देश है सबसे प्राचीनतम देश अगर कोई है तो वह है हमारा भारत देश। और भारत देश की संस्कृति तो अपने आप में निराली है। यहाँ मन की पवित्रता पर बहुत बल दिया जाता है। मन की पवित्रता, तन यानी शरीर की पवित्रता नहीं, बल्कि मन की पवित्रता पर बहुत बल दिया जाता है। मन की पवित्रता के साथ तन को स्वच्छ रखने के लिए स्नान को महत्वपूर्ण स्थान प्राप्त है। इसलिए प्रातःकाल के समय हम सब लोग किसी भी काम की शुरुआत करने से पहले स्नान करते हैं। इससे हमारा मन और तन दोनों क्या हो जाते हैं, स्वस्थ हो जाएंगे। विभिन्न पर्व, पर्व का मतलब होता है त्योहारों पर नदियों में स्नान करने की परंपरा रही है। अलग अलग पर्व यानी त्योहारों पर नदियों में स्नान करने की परंपरा रही है और लोग ये मानते हैं कि ऐसा करने से उनका न केवल तन बल्कि मन भी एकदम स्वच्छ हो जाता है। इसके साथ जहां हम रहते हैं उस स्थान की स्वच्छता भी आवश्यक है। जिस स्थान पर हम रहते हैं उस स्थान की सुरक्षा भी या स्वच्छता भी बेहद आवश्यक है, क्योंकि कहा जाता है साथियों कि स्वस्थ मस्तिष्क में स्वस्थ विचारों का स्थायी रूप से वास होता है और ये वास्तविकता, अगर हम गंदे कपड़े पहनेंगे, गंदी जगह बैठेंगे तो हमारा मन अपने आप ही क्या हो जाएगा, गंदा हो जाएगा। स्वच्छता स्वच्छता और स्वास्थ्य। स्वास्थ्य के लिए जहाँ उत्तम खान पान आवश्यक होता है, वहीं परिवेश की स्वच्छता भी जरूरी होती है। हमारे घर, गलियाँ, सड़कें आदि साफ रहेगी तो रोगाणुओं को पनपने का अवसर नहीं मिलेगा और लोग भी बीमारियों से मुक्त रह सकेंगे। यानी यदि हमारे आसपास का परिवेश एकदम स्वच्छ है, साफ है, तो बीमारियाँ नहीं फैलेगी। लोग गंदगी से अगर रूबरू नहीं होंगे, उसके सामने नहीं आएंगे, तो जाहिर सी बात है उनके काम करने की जो क्षमता है वो भी बढ़ जाएगी। गांधी जी जयंती के अवसर पर भारत के प्रधानमंत्री माननीय श्री नरेंद्र मोदी ने स्वच्छता अभियान का आरंभ किया था। प्रधानमंत्री ने अनुभव किया कि देश को स्वच्छ करने, जी हाँ, देश को स्वच्छ करने की महती आवश्यकता है। उन्होंने स्वयं झाड़ू उठाकर दिल्ली में सड़क पर सफाई अभियान चालू किया। इस धारणा को तोड़ने के लिए कि सफाई केवल कुछ लोगों का ही पैसा है, ये सफाई कर्मचारियों का ही काम है, हमारा काम नहीं है। इसलिए देश के यशस्वी प्रधानमंत्री माननीय मोदी जी ने खुद इस बीड़ा को, इस बीड़ा को उठाया और खुद झाड़ू लेकर पहले शुरुआत की और लोगों को ये दिखा दिया कि ये सफाई कर्मचारियों का एक काम नहीं है, बल्कि हम सब की ये एक नैतिक दायित्व है, जिम्मेदारी भी है। भारत में अनेक लोगों को खुले में शौच करने के लिए जाना पड़ता है, इससे गंदगी के साथ साथ बीमारियां भी फैलती है। इसलिए प्रधानमंत्री जी ने, आपको पता है, सब लोगों के घर में शौचालय हो। ग्रामीण परिवेश में चूंकि अभी भी मतलब जैसा हम देखते हैं वैसा है नहीं, तो एक विशेष प्रकार की योजना चालू करके उन लोगों को ये बताने का प्रयास किया, उनसे ये आग्रह किया कि यदि आप खुले में शौच पर जाएंगे तो गंदगी, बीमारियां फैलेगी, बढ़ेगी, तो आम जनता को तकलीफ होगी। प्रधानमंत्री जी ने अनुभव किया कि घरों में शौचालय बनाने की जरूरत है, घरों में शौचालय बनाने की जरूरत है। सरकार ने इस काम के लिए समयबद्ध कार्यक्रम पर जोर दिया है तथा पाँच वर्ष में प्रत्येक घर में शौचालय बनाने को कहा है। बिल्कुल पाँच वर्षों में पूरे देश में घर घर में शौचालय बनाने के लिए माननीय मोदी जी ने कहा है। इस दिशा में आशा से अधिक काम भी हुआ है और इस दिशा में सरकार के प्रयासों से लगभग लगभग ग्रामीण परिवेश में शौचालयों का निर्माण हो रहा है, प्रगति पर है।
लोगों की आदतें बदलने की आवश्यकता, ये बात सही है। लोगों की हैबिट में कि वो तो खेत में जाएँगे, नहीं, उसको बदलने की आवश्यकता है। भारत को स्वच्छ बनाने में केवल शौचालय बनाने से काम नहीं चलने वाला, इसके लिए लोगों की आदतें बदलना भी जरूरी होगा। इंसान की आदतों को भी आपको बदलना होगा। शौचालय बनने के बाद भी कुछ लोग उसका प्रयोग नहीं करते, ये फैक्ट है। शौचालय बनने के बाद भी कुछ लोग उसका प्रयोग नहीं करते, उनको खुले में शौच के लिए जाना अच्छा लगता है। कुछ लोगों की आदत होती है कि वो खुले में क्या करें, शौच करें। बड़े लोग शौचालय का प्रयोग कर भी ले, किंतु बच्चों को वे नालियों तथा सड़कों के किनारे पर ही शौच कराते हैं। बच्चों के मल को महिलाएँ जहाँ चाहे फेंक देती है। सड़क पर कभी कहीं भी थूकना, पेशाब करना तो सामान्य बात है, कूड़ा कहीं भी फेंक दिया जाता है। कुल मिला के लोगों की आदतों में ये नहीं है, उनकी आदत ये नहीं है कि स्वच्छता जरूरी है और वो जहाँ चाहे वहीं कचरा फैला देती है, इसे गंदगी फैलती है, बीमारियाँ भी फैलती है। भारत को स्वच्छ बनाने का अभियान एक अच्छी शुरुआत है। किसी भी किसी भी देश को, जिसमें स्पेशली हम बात करें भारत को, ये एक बहुत ही बेहतरीन प्रयास है, किंतु इसके लिए जनता का सहयोग परम यानी जरूरी है। लोगों को प्रेरित करने के लिए पुरस्कार की नीति अपनाना पर्याप्त नहीं है, इसके लिए कठोर दंड व्यवस्था को लागू करना भी जरूरी है। ये कोई जरूरी नहीं, लोग अगर नहीं समझते तो उनको जुर्माना लगाना चाहिए, उन पर कुल मिला के दंड दिया जाना चाहिए, ताकि जैसे भी हो अगर आदत नहीं बदलती है तो लोग ये समझे कि अगर मैं गंदगी फैलाऊँगा या फैलाऊँगी तो मेरे ऊपर एक विशेष प्रकार का जुर्माना लग सकता है। ये था आपका स्वच्छ भारत अभियान। इस पर आप इस प्रकार निबंध लिख सकते हैं। मुझे उम्मीद है अगर आप बार-बार देखेंगे वीडियो को, बार-बार पढ़ेंगे तो कैसे निबंध लिखे ये अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा। आइए मैं दूसरे निबंध की ओर रुख करता हूँ। महानगरों में महिलाओं की सुरक्षा, ये नंबर दो है। मतलब बड़े-बड़े जो नगर है, महानगर जानते हैं जहाँ की आबादी बहुत ज़्यादा हो, वहाँ महिलाओं की सुरक्षा के लिए किस प्रकार हम लोगों को उपाय करने चाहिए, इस पर जैसे मान लीजिए आपसे निबंध लिखवाया जाता है तो आप निबंध कैसे लिखेंगे। तो सबसे पहले संकेत बिंदु आप लिखेंगे। प्रस्तावना में आपको ये भी पता होना चाहिए भूमिका आती है। अब भूमिका क्या अपन लिखेंगे, भाई महानगर में चूंकि जनसंख्या ज़्यादा है, हर प्रकार के लोग रहते हैं, मजदूर भी रहते हैं, पढ़े लिखे भी रहते हैं, चोर डकैत बेईमान लोभी लालची चरित्रहीन इंसान रहते हैं। ऐसे इंसान कभी भी महिलाओं का अपमान कर सकते हैं, उनके साथ किसी प्रकार की अनहोनी कर सकते हैं। ये भूमिका हो गई।
उपसंहार का मतलब होता है निष्कर्ष। निष्कर्ष का मतलब भी मैं आपको समझा देता हूँ। इसका भावार्थ ये है कि मान लीजिए अगर हम समय रहते हुए इस ज्वलंत मुद्दे को ध्यान में नहीं रखेंगे तो हमारे लिए बहुत तकलीफ हो जाएगी। प्रस्तावना, जीवन शैली, कामकाजी महिलाओं की समस्या, असुरक्षा के कारण व सुझाव, इन पर सब पर एक एक करके हम लोग चर्चा करेंगे। जीवन शैली महानगरों की संस्कृति की विशेषता है भारी भीड़ भाड़ और आपस में अपरिचय। ये एक बहुत बड़ी पहचान है, विशेषता है। बहुत ज़्यादा भीड़ भाड़ होती है और कोई भी किसी को नहीं जानता, अपरिचय होता है। इसका प्रभाव इनमें निवास करने वाली महिलाओं पर भी पड़ता है। महानगरों में निवास करने वाली महिलाओं में छात्राएं भी हो सकती है, कामकाजी महिलाएं भी हो सकती है तथा गृहिणियां भी शामिल हैं। ये सब ग्रामीण प्रवेश में नहीं अपितु महानगरों में निवास करने वाली महिलाओं की अलग अलग श्रेणियां हैं। छात्राएं हो सकती है, कामकाजी महिलाएं हो सकती है और गृहिणियां भी इसमें शामिल हो सकती है। इन सबकी जीवन शैली ग्रामीण तथा छोटे शहरों में रहने वाली महिलाओं से अलग है। अरे भाई, ग्रामीण प्रवेश में तो लोग एक दूसरे को जानते हैं, जबकि शहरी प्रवेश में लोग एक दूसरे को नहीं जानते हैं। महानगरों में जो छात्राएं तथा कामकाजी महिलाएं घर से बाहर जाती है, उनके पास समय का अभाव रहता है। भाग दौड़ उनके जीवन का अंग है। ट्रेनों और बसों की भीड़ भाड़ में यात्रा करके दफ्तर या स्कूल पहुंचने की जल्दी सदा उनके सामने रहती है। हमेशा ही उन लोगों के सामने इस प्रकार की जल्दबाजी रहती है। कामकाजी महिलाओं की समस्या, ऐसे अलग अलग छोटे छोटे भागों में आप पूरे के पूरे निबंध को बांट लें। इससे क्या होता है, निबंध को लिखने में बहुत सुविधा होती है और हमारे विचार भी थोड़े से ज़्यादा तीव्र गति से काम करते हैं। वैसे तो सभी महिलाएं कोई ना कोई काम करती है, घर के प्राय सभी काम उनके ऊपर ही निर्भर होते हैं, किंतु घरेलू काम करने वाली महिलाएं कामकाजी महिला नहीं कही जाती। जो स्त्रियां घर से बाहर जाकर किसी कल कारखाने यानी कहीं भी मान लीजिए कोई फैक्ट्रीज वगैरह है, दफ्तर है, स्कूल है अथवा अन्य स्थान पर कोई काम करे, धन कमाती है, उनको कामकाजी महिला कहा जाता है। यानी जो काम काज करती है, दफ्तर में जाती है, फैक्ट्रीज में जाती है या फिर कहीं जाकर अपना जीवन यापन करती है, उन्हें कामकाजी महिलाएं कहा जाता है। महिलाओं की समस्याएं प्राय दो प्रकार की होती है, घर के अंदर की समस्याएं तथा बाहर की समस्याएं। दो प्रकार की होती है, एक तो घर के अंदर की समस्या, एक घर के बाहर की समस्या। ऐसी महिलाओं को देर तक घर से बाहर रहना पड़ता है, वे घर का काम नहीं कर पाती है, बच्चों तथा घर के वृद्ध जनों की देखभाल भी नहीं कर पाती है।
समझ में आ रहे हैं? ऐसी महिलाएँ अपने माता पिता बच्चों की किसी की देखभाल नहीं कर पाती है, उनको नौकरों के ऊपर निर्भर रहना पड़ता है। उनको जितने भी घर के नौकर है उन्हीं पर निर्भर रहना पड़ता है। विश्वसनीय नौकर भी आसानी से नहीं मिलते, अतः उनके सामने असुरक्षा की भावना बनी रहती है। कई बार आप देखते हैं, अगर हम नौकर रख भी लेते हैं तो आप अखबार में पढ़ते हैं, सोशल मीडिया पे देखते हैं कि वही कत्ल करके चले जाता है। तो ऐसे सभी लोगों में कुल मिला के बात ये, महानगरों में अविश्वास या असुरक्षा की भावना प्रबल रूप से दिखाई देती है। घर से बाहर भी महानगरीय महिलाएँ आज सुरक्षित नहीं है। घर के बाहर, चलो घर में अगर नौकर रखे तो वहां भी सुरक्षित नहीं है, घर के बाहर भी महानगरीय महिलाएँ आज सुरक्षित नहीं है। अपने या सार्वजनिक वाहनों से कार्यस्थल पर पहुंचने के बीच उन्हें पुरुष यात्रियों की टीका टिप्पणी और अशोभनीय व्यवहार का सामना करना पड़ता है। आपको पता है, अगर सार्वजनिक वाहनों से अगर दफ्तर जा रहे हैं तो उनको बैठने नहीं दिया जाता है। पुरुष समुदाय द्वारा उन पर अशोभनीय टीका टिप्पणी की जाती है। कार्यस्थल से देर रात लौटते समय तो आजकल इन महिलाओं का भगवान ही मालिक होता है। उनके साथ होने वाले दुर्व्यवहार और दुष्कर्म आदि की घटनाएं आज प्राय सुनने और देखने को मिलती रहती है। आज लगातार हम अखबार में पढ़ते रहते हैं, सोशल मीडिया पर पढ़ते रहते हैं किस प्रकार की घटनाओं को कब रोका जाना चाहिए। अखबार में केवल विवरण प्रस्तुत किया जाता है, बल्कि अखबार वालों का ये दायित्व बनता है, मीडिया कर्मियों का, कि वह प्रश्न लगाए कि समस्या कब तक चलेगी, इस प्रकार की दुष्प्रवृत्तियों को कब रोका जाएगा। असुरक्षा के कारण व सुझाव, घर से बाहर जाकर काम करने वाली महिलाओं के बारे में जो पुरातन पंथी सोच है, पुरातन पंथी का मतलब होता परंपरागत सोच है, उसके कारण ये समस्या और बढ़ती है। काम करने वाली महिला के चरित्र के बारे में मनमाने ढंग से सोचा जाता है, कोई घटना होने पर उसको सहायता नहीं मिलती है। पुरातन पंथी जो ट्रेडिशनल विचारों के लोग हैं वो ये समझते हैं कि इस घटना के लिए अगर मान लीजिए उसके साथ कोई अनहोनी होती है तो वो उस महिला को ही जिम्मेदार मानते हैं। उल्टे उत्पीड़न ही झेलना पड़ता है, उसको कोई सहायता नहीं मिलती, बल्कि उस महिला का उल्टा तिरस्कार ही होता है। कामकाजी महिलाओं की समस्या सुलझाने के लिए सरकार तथा समाज दोनों को प्रयास करने चाहिए। स्वरक्षा के विश्वसनीय उपायों का प्रशिक्षण मिले, पुरुष समाज की सोच में गुणात्मकता परिवर्तन लाया जाए।
अब मोबाइल में अपना बटन आदि की व्यवस्था की गई है। इसके साथ ही महिला आयोग और प्रशासन को उसकी शिकायतों पर त्वरित कार्रवाई करनी चाहिए। अगर कोई भी महिला किसी भी रूप में यदि शिकायत करती है तो ये प्रशासन का दायित्व बनता है और महिला आयोग का भी दायित्व बनता है कि उस पर तुरंत एक्शन ले। और एक्शन लेंगे तो समाज में ये जो विडंबनाएं हैं, ये दुष्प्रवृत्तियां हैं कि महानगरों में रहने वाली महिलाएं सुरक्षित नहीं हो सकती है, उस पर पूर्ण रूप से विराम लगाया जा सकता है। ये थे दोस्तों आपको महानगरों की महिलाओं की जो स्थिति है उस पर निबंध अगर आ जाए तो कैसे लिखे। मैं कोशिश कर रहा हूं कि प्रारूप के तौर पर आपको चार पांच निबंध एक वीडियो में मैं बताऊं ताकि आपको इनको लिखने का लगातार अभ्यास करने का मौका मिल सके। इंटरनेट ज्ञान का भंडार, निबंध का नाम क्या है? इंटरनेट ज्ञान का भंडार अथवा इंटरनेट से लाभ और हानि। इंटरनेट से कौन-कौन से लाभ और हानि होगी या ये ज्ञान का भंडार कैसे होगा। संकेत बिंदु, भूमिका के अंतर्गत देखिएगा इंटरनेट की कार्यविधि, जो इंटरनेट है उसकी कार्यविधि वर्कशॉप कैसे होनी चाहिए, भारत में इंटरनेट का प्रसार कब से हुआ, इंटरनेट से क्या-क्या लाभ है, इससे क्या-क्या हानियां हैं, और निष्कर्ष। उपसंहार का मतलब होता है निष्कर्ष। यहाँ ध्यान देने की आवश्यकता है, उपसंहार यानी जो निष्कर्ष होता है ना, उसमें दोषों की अपेक्षा गुणों को ज़्यादा प्राथमिकता देनी चाहिए। आप ये मत लिखिएगा कि इंटरनेट अपने आप में बहुत गलत है, बल्कि मानता हूँ गलत है, हो सकता है कुछ सीमा तक हो, लेकिन सकारात्मक बातों को ज़्यादा तवज्जो देना चाहिए और ये लिखना चाहिए कि अगर इंटरनेट और भी ज़्यादा गति से आगे बढ़े तो भारत देश एक विश्व शक्ति बन सकता है। कुल मिला के बात यह कि उपसंहार में निष्कर्ष लिखा जाता तो उसमें आप सकारात्मक बातों को ज़्यादा से ज़्यादा तवज्जो या महत्व दें। हाँ, इंटरनेट का सामान्य अर्थ है सूचना भंडारों को सर्वसुलभ बनाने वाली तकनीकी। सूचना के जो भंडार है उसको सर्वसुलभ सब लोगों तक बनाने वाली एक टेक्निक। आज इंटरनेट दूरसंचार का अत्यंत महत्वपूर्ण, बहुत ज़्यादा अत्यंत महत्वपूर्ण और आवश्यक अंग बन चुका है। आम जनता के लिए यह अपने आप में बहुत ही महत्वपूर्ण अंग बन चुका है। कंप्यूटर, कंप्यूटर इंटरनेट का चोला और दामन का साथ है। कंप्यूटर और इंटरनेट का चोली और दामन का साथ है। कंप्यूटर के प्रसार के साथ साथ इंटरनेट का भी विस्तार होता जा रहा है। शिक्षा हो, व्यापार हो, अर्थव्यवस्था हो, सामाजिक संबंध हो, शोध कार्य हो, व्यक्तिगत जीवन हो, मनोरंजन हो, चिकित्सा हो तथा सुरक्षा आदि सभी क्षेत्र इंटरनेट से जुड़कर लाभान्वित हो रहे हैं।
घर बैठे ज्ञान विज्ञान संबंधी सूचनाओं के भंडार से जुड़े जाना इंटरनेट ने ही संभव बनाया है। सब कुछ किसने संभव बनाया है? इंटरनेट ने। और दोस्तों आपको पता होना चाहिए, इंटरनेट के आगमन से पूरा का पूरा संसार, पूरी की पूरी दुनिया एक घर में सीमित हो गया है। हमें लगता है कि संसार इतना बड़ा नहीं है, बल्कि जैसे हम इंटरनेट के सामने कंप्यूटर में इंटरनेट खोल के बैठते हैं, टेलीविज़न देखते हैं, तो हमें लगता है कि दुनिया तो क्या है, बहुत सीमित है। पूरा का पूरा संसार एक छत के नीचे आ गया है। सारे संसार, इंटरनेट की कार्यविधि क्या होगी? सारे संसार में स्थित टेलीफोन प्रणाली अथवा उपग्रह संचार व्यवस्था की सहायता से एक दूसरे से जुड़े कंप्यूटरों का नेटवर्क ही इंटरनेट है। जुड़े जो कंप्यूटर है, इनका नेटवर्क ही क्या कहलाता है? इंटरनेट कहलाता है। पूरे के पूरे दुनिया के कंप्यूटर उपग्रहों के माध्यम से जुड़े हुए हैं। इस नेटवर्क से अपने कंप्यूटर को संबंध करके कोई भी व्यक्ति नेटवर्क से जुड़े अन्य कंप्यूटरों में संग्रहित सामग्री से परिचित हो सकता है। इस उपलब्ध, इसके लिए एक वेबसाइट उपलब्ध है। क्या है? वेबसाइट। और वेबसाइट क्या करती है? W W W world wide web कहा जाता है। मतलब आप जाकर इस पर सर्च कर सकते हैं किसी भी प्रकार की पढ़ाई से संबंधित या पूरी वैश्विक जानकारी यदि आप प्राप्त करना चाहते हैं तो इसकी वेबसाइट है डब्ल्यू डब्ल्यू डब्ल्यू, यानी पूरा का पूरा वर्ल्ड, भारत नहीं, वर्ल्ड वाइड वेब। क्या नाम है? वर्ल्ड वाइड और वेब। भारत में इंटरनेट का प्रसार, भारत में इंटरनेट का निरंतर प्रसार हो रहा है। बहुउपयोगी होने के कारण जीवन में हर क्षेत्र के लोग इससे जुड़ रहे हैं। शिक्षा संस्थान, औद्योगिक प्रतिष्ठान, प्रशासनिक विभाग, मीडिया हो, मनोरंजन संस्थाएँ हो, संग्रहालय हो, पुस्तकालय, सभी धीरे-धीरे इंटरनेट पर अपनी उपस्थिति दर्ज करा रहे हैं। ऐसा अनुमान है कि इंटरनेट से जुड़े व्यक्तियों और संस्थाओं की संख्या करोड़ों तक पहुँच चुकी है। मैं ये मानता हूँ कि अनुमान एकदम सही है, करोड़ों से भी ज़्यादा हम लोग कह सकते हैं कि इंटरनेट के उपभोक्ता है, इंटरनेट का प्रयोग करने वाली संस्थाएँ हैं। ये बात एकदम फैक्ट मानी जा सकती है। हाँ, इंटरनेट से क्या-क्या लाभ हो सकते हैं? तो ज़्यादातर तो लाभ ही होते हैं। हालांकि ये तय है कि एक ही पक्ष के दो पहलू होते हैं, जैसे मान लीजिए सकारात्मक और नकारात्मक। इंटरनेट की लोकप्रियता दिनों दिन बढ़ती जा रही है। इंटरनेट कनेक्शन धारक व्यक्ति किसी भी समय किसी भी विषय किसी भी विषय पर तत्काल इच्छित जानकारी प्राप्त कर सकता है। छात्र हो, शिक्षक हो, वैज्ञानिक हो, व्यापारी हो, खिलाड़ी हो, मनोरंजन चाहने वाले तथा सरकारी विभाग इंटरनेट से अपनी आवश्यकता और रुचि के अनुसार सूचनाएँ पा सकते हैं। कोई पा सकता है। छोटे बच्चे अगर आप चाहें कि मुझे, जैसे मान लीजिए आप नाइन्थ क्लास में पढ़ रहे हैं, इंटरनेट से आप ये पार्ट, ये निबंध कैसे लिखें, निबंध लिखने की क्या-क्या प्रक्रियाएं आप नेट पे सर्च करेंगे तो आपको ज़रूर मिल जाएगा, क्योंकि पूरी की पूरी दुनिया वर्ल्ड वाइड वेब के माध्यम से एक जगह सीमित हो गई है। युवा वर्ग के लिए तो इंटरनेट ने ज्ञान और मनोरंजन के असंख्य द्वार खोल दिए हैं, और स्पेशली जो यंग जनरेशन है, युवा वर्ग है, हालांकि मानते हैं कि जो बुजुर्ग लोग हैं वो इस इंटरनेट से वाकिफ नहीं है, क्योंकि उस दौर में इंटरनेट नहीं हुआ करता था। युवा वर्ग के लिए तो इंटरनेट ने ज्ञान और मनोरंजन के असंख्य द्वार खोल ही दिए हैं, द्वार खोल ही दिए हैं। ईमेल, टेली बैंकिंग, हवाई और रेल यात्राओं के लिए अग्रिम टिकट खरीद, विभिन्न बिलों का भुगतान, ई मार्केटिंग इत्यादि नई नई सुविधाएं इंटरनेट द्वारा उपलब्ध कराई जा रही है। इस प्रकार दिन प्रतिदिन इंटरनेट हमारे दैनिक जीवन का अत्यंत उपयोगी अंग बनता जा रहा है। डे बाय डे ये हमारे जीवन का बहुत ही इम्पोर्टेंट अंग बनता जा रहा है। इंटरनेट से क्या-क्या हानियां हैं? आज नगरों में स्थान स्थान पर इंटरनेट ढाबे, जिसको बोलते हैं साइबर कैफे, खुलते जा रहे हैं। इनमें आने वाले युवा ज्ञानवर्धन के लिए कम, अश्लील मनोरंजन के लिए अधिक आते हैं। इंटरनेट से क्या-क्या हानियां हैं, मतलब एक पक्ष ये भी है ना कि कुछ चीज़ें वरदान होती है तो कुछ चीज़ें अभिशाप होती है। तो जो साइबर कैफे खुलते जा रहे हैं, इनमें आने वाले युवा ज्ञानवर्धन के लिए कम, अश्लील मनोरंजन के लिए अधिक आते हैं। इंटरनेट के माध्यम से कंप्यूटर में संचित गोपनीय सामग्री सुरक्षित नहीं रह गई है। वायरस का प्रवेश करा के उसे नष्ट किया जा सकता है। विरोधी देश एक दूसरे की गोपनीय सूचनाएं चुरा रहे हैं। इंटरनेट ने साइबर अपराधों को जन्म दे दिया है। बच्चे अगर मान लीजिए उनको इंटरनेट या नेट का चस्का अगर चाहो लग जाता है तो उनका ध्यान पढ़ाई की ओर नहीं होता है, बल्कि वो नकारात्मक चीज़ों को नेट के माध्यम से लगातार देखते रहते हैं। इससे उनके स्वास्थ्य के ऊपर प्रतिकूल असर पड़ता है। उनकी जो आंखें हैं वो देखने की जो शक्ति है वो भी कम हो जाती है, यानी आंखें कमज़ोर हो जाती है। अब इसका उपसंहार यानी निष्कर्ष क्या है? विज्ञान के हर आविष्कार के साथ लाभ और हानि जुड़े हुए हैं। हर आविष्कार के साथ लाभ और हानि जुड़े हुए हैं। इंटरनेट भी इससे अछूता नहीं है। हानियों से बचने के लिए विश्वसनीय उपाय खोजे जा रहे हैं। इंटरनेट का सदुपयोग मानव समाज के लिए वरदान बन सकता है।
इंटरनेट सारे विश्व को एक ग्राम के समान छोटा बना रहा है। मैंने शुरुआत में बताया था, इंटरनेट से पूरा का पूरा संसार एक गांव सा बन गया है, पूरा का पूरा संसार एक छत के नीचे आ चुका है, लोगों को पास पास ला रहा है, देशों की सीमाओं को ढा रहा है। और अब ये पता ही नहीं रहा इंटरनेट से कि कौन सा देश की भौगोलिक सीमा कहाँ तक है। तो इंटरनेट के बारे में यदि आपसे निबंध लिखाया जाए तो साथियों आपको इस प्रकार निबंध लिख सकते हैं। अगला निबंध देखिएगा, अगले निबंधों के बारे में चर्चा करेंगे हम लोग कहाँ, अगले वीडियो में। लेकिन जो जो मैंने निबंध बताए मुझे उम्मीद है ये आपको बहुत अच्छी तरह से समझ में आ गए होंगे और इसी को आधार बनाकर आप निबंधों को लिखने का प्रयास कीजिएगा। इस वीडियो में आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।
बच्चों, आज का अगला पाठ कक्षा 10 में गणित विषय में बहुपद अध्याय से द्विघात समीकरण भाग आठ।
बच्चों, यहाँ हम कर रहे हैं कक्षा 10 की गणित की पाठ्य पुस्तक का अध्याय तीन बहुपद। आज के वीडियो में हम सीखेंगे बच्चों द्विघात समीकरण को हल करने की दो विधियां, जिनमें से पहली विधि होगी पूर्ण वर्ग विधि और अगली विधि हम सीखेंगे श्रीधर आचार्य की विधि या द्विघाती सूत्र विधि। ठीक है बच्चों, कॉपी और पेन आपने ले लिए होंगे। तो बच्चों आइए सीखते हैं विधियों के बारे में। क्या है पूर्ण वर्ग विधि? तो देखो बच्चों, पूर्ण वर्ग विधि किस काम में आती है ये तो आपको पता चल ही गया है। पूर्ण वर्ग विधि से हम क्या करेंगे, हम करेंगे द्विघात समीकरणों के हल ज्ञात। तो पूर्ण वर्ग विधि क्या है? द्विघात समीकरणों को हल करने की एक विधि है जिसमें कुछ निश्चित पद होते हैं, कुछ निश्चित चरण होते हैं, उनका अनुसरण करके हम क्या करते हैं, द्विघात समीकरण को हल करते हैं। तो क्या वो चरण है, देखिए सबसे पहले आपके पास द्विघात समीकरण होगा a x square plus b x plus c बराबर जीरो टाइप का। अगर इस रूप में नहीं है, मानक रूप में नहीं है, तो आप सबसे पहले उसको मानक रूप में लेके आइए। उसके बाद में हम पूर्ण वर्ग विधि उसके अंदर अप्लाई करेंगे। तो पहले चरण में आपको क्या करना है, अचर पद को दूसरी ओर भेज देते हैं, अर्थात अचर पद का पक्षांतरण करते हैं। इस समीकरण में अचर पद क्या है, c है। c को हम दूसरी तरफ भेजेंगे तो हमें मिल जाएगा a x square plus b x equal to minus c. दूसरा चरण क्या है बच्चों, दूसरे चरण में हम करते हैं एक्स स्क्वायर के गुणांक, अर्थात ए का दोनों पक्षों में भाग लगाते हैं, अर्थात सभी पदों में हम ए का भाग लगा देते हैं। तो जब आप सभी पदों में ए का भाग लगाएंगे तो आपको मिलेगा a x square upon a plus b x upon a equal to minus c upon a. सभी में इसमें भी ए का भाग लगाएंगे, इसमें भी ए का भाग लगाएंगे और इसमें भी ए का भाग लगा देंगे। तो जब आप ए का भाग लगा देंगे तो यहाँ तो ए से ए कैंसिल आउट हो जाएगा और आपको मिल जाएगा क्या, आपको मिलेगा x square plus b x upon a equal to minus c upon a. Next चरण क्या है बच्चों? अगले चरण में आप क्या करते हैं, x के गुणांक, यहाँ पर देखिए x का गुणांक कितना है, x का गुणांक है b बटे ए। X के गुणांक का क्या करते हैं आप, आधा करते हैं। आधा करने का मतलब है उसको एक बटे दो से गुणा करते हैं, तो b बटे ए का आधा क्या हो जाएगा, b बटे दो ए। और अब हम अगले चरण में क्या करेंगे, इस आधे का क्या करेंगे, वर्ग करके समीकरण में जो हमारे पास बना हुआ है उसमें दोनों तरफ हम जोड़ देंगे। यहाँ पर हम दोनों तरफ क्या जोड़ देंगे, b बटे ए का आधा यानी कि b बटे दो, उसका वर्ग दोनों तरफ हम जोड़ देंगे तो हमारे पास मिलेगा एक्स स्क्वायर प्लस बी बटे ए ऐसे की ऐसे, और हमने क्या जोड़ दिया है, b बटे दो ए का वर्ग जोड़ दिया है एल एच एस में भी और आर एच एस में भी b बटे दो ए का वर्ग जोड़ दिया है बच्चों। तो यहाँ देखिए आपको ये जो मिला है इसको आप ध्यान से देखेंगे तो आपको मिलेगा x का होल स्क्वायर प्लस दो गुणा x गुणा b बटे दो ए प्लस बी बटे दो ए का वर्ग। ये जो है इसको आप इस तरीके से लिख सकते हैं, दो से दो कट जाएगा, b बटे ए एक्स ही आ जाएगा, b बटे ए इंटू एक्स ही आ जाएगा। लेकिन इससे फायदा क्या होगा बच्चों, एल एच एस में आपके पास बन जाएगा, देखिए A square plus two A B plus B square जैसा मिला तो आपके पास बन जाएगा क्या बच्चों, आपके पास बनेगा ए प्लस बी का होल स्क्वायर, अर्थात एक पूर्ण वर्ग आपके पास मिलेगा। यहाँ आपको समझ में आ गया होगा कि क्यों हम इस विधि को पूर्ण वर्ग बनाने की विधि बोल रहे हैं। तो एल एच एस साइड में आपके पास एक पूर्ण वर्ग आएगा, आर एच एस साइड में आप सोल्व करेंगे तब देखिए बच्चों आर एच एस में आपके पास क्या था, आपके पास था माइनस सी बटे ए प्लस बी बटे दो ए का होल स्क्वायर। जब आपने इसको सोल्व किया तो माइनस सी बटे ए प्लस बी स्क्वायर बटे कितना, चार ए स्क्वायर, और जब आप एलसीएम लेंगे तो क्या आ जाएगा, चार ए स्क्वायर, इसका भाग लगाएंगे तो चार ए आएगा, चार ए को माइनस सी से गुणा करेंगे तो माइनस चार ए सी, इसका भाग लगाएंगे एक बार ए को बी स्क्वायर से गुणा करेंगे तो बी स्क्वायर, तो आपके पास आ जाएगा B square minus four A C बटे फोर ए स्क्वायर। अब आप क्या करेंगे अगले चरण में, दोनों तरफ वर्गमूल लेंगे, दोनों पक्षों में वर्गमूल लेंगे तो आपके पास आ जाएगा इधर तो x plus b by two a equal to, इधर जब आप रूट काटेंगे तो प्लस माइनस साइन लगाएंगे और यहाँ जाएगा root of b square minus four A C upon four A square का रूट कितना आ जाएगा टू ए। तो x का मान आपके पास फाइनली आ जाएगा, इसको दूसरी तरफ भेजिए तो x बराबर आपके पास जाएगा माइनस बी बटे टू ए Plus minus root of b square minus four a c upon two a. LCM लेंगे तो आपके पास x का मान आ जाएगा minus b plus minus root of b square minus four a c upon two a. वापस से समझिए, सबसे पहले मानक रूप में लिखिए a x square plus b x plus c equal to zero के रूप में। एक्स अब अब क्या करेंगे, अचर पद का पक्षांतरण कर देंगे। अचर पद का पक्षांतरण करने के बाद में एक्स स्क्वायर के गुणांक का भाग लगाएँगे, उसके बाद में एक्स के गुणांक के आधे का वर्ग दोनों तरफ़ जोड़ देंगे। एल एच एस में आपके पास एक पूर्ण वर्ग बन जाएगा, आर एच एस में आप सोल्व करते रहिए, फिर दोनों तरफ़ क्या कर दीजिए, वर्ग मूल ले लीजिए। एक्स के आपके पास दो मान आ जाएँगे, कैसे कैसे आएँगे, minus b plus root of b square minus four a c upon two आएगा और एक आएगा minus b minus root of b square minus four a c upon two a. अर्थात यहाँ पर आप एक बार प्लस का लेके मान निकाल लीजिए और एक बार माइनस का लेके मान निकाल लीजिए एक्स के, ठीक है। ये थी पूर्ण वर्ग विधि। यहाँ देखिए बच्चों, ये जो है सूत्र आपके पास आ गया है एक्स का, जिसको हम क्या कहते हैं बच्चों, द्विघात समीकरण के दो हल बोलेंगे। एक तो क्या है, प्लस का साइन लेने पे ऐसा मिलेगा आपके पास और एक आपके पास ऐसा मिलेगा। यहाँ आप देखते हैं रूट में ये जो लिखा हुआ है b square minus four a c, ये जो अंदर लिखा है क्या b square minus four a c, ये हमेशा क्या होना चाहिए, धनात्मक या ज़ीरो होना चाहिए। धनात्मक या ज़ीरो होगा तभी मूल अस्तित्व में होंगे। अगर ये ऋणात्मक हुआ, अगर ये जैसे सपोज माइनस तीन आ गया रूट के अंदर, तो हमें पता है ऋणात्मक संख्याओं का वर्गमूल नहीं लिया जा सकता, वे काल्पनिक संख्याएँ होती हैं। इसलिए हम कहते हैं कि द्विघात समीकरण a x square plus b x plus c बराबर जीरो के मूल विद्यमान होंगे यदि और केवल यदि b square minus four a c क्या है, greater than equal to zero, zero या जीरो से बड़ा है, अर्थात जीरो या धनात्मक संख्या है। क्लियर है बच्चों, पूर्ण वर्ग विधि समझ में आ गई आपको, एक्स के दोनों मान समझ में आ गए। अब देखिए श्रीधर आचार्य विधि, जो अभी हमने सूत्र व्युत्पन्न किया है, जो अभी अपन ने सूत्र व्युत्पन्न किया है वो क्या यही सूत्र था, माइन एक्स बराबर minus b plus minus root of b square minus four a c upon two a, और यही सूत्र को हम क्या बोलते हैं, द्विघाती सूत्र बोलते हैं। अब क्या करना है बच्चों, देखो श्रीधर आचार्य की विधि क्या है। सबसे पहले आपके पास जो समीकरण दे रखा है उसको a x square plus b x plus c के रूप में लिखिए। ए बी और सी के मान पता कर लीजिए तुलना करके, जो भी समीकरण है उसकी a x square plus b x plus c से तुलना करके ए बी सी के मान निकाल लीजिए और सीधे ही इस सूत्र में रख दीजिए ए बी सी के मान। कोई अचर पद का पक्षांतरण मत कीजिए, कोई एक्स के गुणांक के आधे का वर्ग मत जोड़िए, सीधे इस सूत्र में रखिए और एक्स के दोनों मान निकाल लीजिए। अगर आप ऐसा कर रहे हैं डायरेक्ट इस द्विघाती सूत्र का प्रयोग करके, तब आप कौन सी विधि से हल कर रहे हैं बच्चों, आप कर रहे हैं श्रीधर आचार्य विधि का उपयोग। ठीक है, तो श्रीधर आचार्य विधि से द्विघात समीकरण a x square plus b x plus c बराबर जीरो के हल क्या होते हैं, x बराबर minus b plus minus root of b square minus four a c upon two a. यहाँ फिर से मैं आपको बता दूं, b square minus four a c का मान हमेशा ज़ीरो या ज़ीरो से बड़ा होना चाहिए, या अर्थात ज़ीरो या धनात्मक होना चाहिए, तभी मूल विद्यमान होंगे। ठीक है बच्चों, ये केस आपको समझ में आ गया है। इस b square minus four A C को हम बोलते हैं डी, जिसको बोलते हैं इंग्लिश में डिस्क्रिमिनेंट, हिंदी में बोलते हैं विवेचक या विविक्तिकर। ठीक है बच्चों, विविक्तिकर बोलेंगे या फिर बोलेंगे विविक्तिकारक या फिर विवेचक, या इंग्लिश में बोल दें डिस्क्रिमिनेंट, या सिर्फ बोल दें द्विघात समीकरण के लिए डी। डी का मतलब डिस्क्रिमिनेंट ही समझा जाएगा। और क्या होता है डी का सूत्र? B square minus four A C. आगे के वीडियो में हम देखेंगे कि इसी पर आधारित होती है द्विघात समीकरण के मूलों की प्रकृति, जिसकी चर्चा हम बाद में करेंगे। इस वीडियो में हमने किसके बात की चर्चा की है? इस वीडियो में हमने चर्चा की है पूर्ण वर्ग विधि की और श्रीधराचार्य विधि की। पूर्ण वर्ग विधि आपको समझ में आ गई, कुछ निश्चित पदों का हम क्या करेंगे, अनुसरण करके हल निकालेंगे। श्रीधराचार्य विधि भी आपने समझ ली, सीधे हम क्या करेंगे, द्विघाती सूत्र का प्रयोग करके हल निकाल लेंगे। ठीक है, अब हम एक उदाहरण करेंगे जिसके माध्यम से हम इन विधियों को और अच्छे से समझ लेंगे बच्चों। ठीक है, तो देखिए पाठ्य पुस्तक का उदाहरण नंबर दो, उदाहरण नंबर नौ, दो नहीं नौ, द्विघात समीकरण दो एक्स स्क्वायर माइनस सात एक्स प्लस तीन बराबर जीरो को पूर्ण वर्ग बनाने की विधि द्वारा हल कीजिए तथा श्रीधर आचार्य द्विघातीय सूत्र से मूलों का सत्यापन कीजिए। मतलब यह हुआ बच्चों कि आपको दोनों विधियों से इसको हल करना है और सत्यापित करना है कि दोनों विधियों से हल एक ही आता है। हमने तीन विधियां सीखेंगे बच्चों, तीन विधियां हम सीख चुके हैं। पहले हमने सीख ली थी गुणनखंड विधि, आज हमने सीख ली है पूर्ण वर्ग बनाने की विधि और श्रीधराचार्य विधि। किसी भी विधि से आप हल करेंगे तो मूल एक ही आएंगे, समान मूल आएंगे, चाहे से किसी भी विधि से हल कीजिए। यहाँ हमें पूर्ण वर्ग विधि और श्रीधराचार्य विधि का यूज करके ये बात सत्यापित भी करनी है। तो कैसे करेंगे बच्चों, देखिए सबसे पहले हम बात करते हैं पूर्ण वर्ग बनाने की विधि की। तो पूर्ण वर्ग बनाने की विधि के पद मैं आपको बता चुका हूं, बनाने की विधि। ठीक है, इस उदाहरण में मैं वो पद लिखते भी चलूंगा। ठीक है, आपको जब आप एग्जाम में करें या कार्य पुस्तिका में करें तो सिर्फ एक उदाहरण के लिए आप लिख लें, एग्जाम में आपको वो पद लिखने नहीं हैं, मैं आपको समझाने के लिए ही वो बता रहा हूँ। ठीक है, समझ में आ गया आपको क्या करना है। तो आपने लिखा पूर्ण वर्ग बनाने की विधि से हमें हल करना है। तो जो भी समीकरण आपको दे रखा है पहले आप उसे लिखिए। यहाँ देखिए दो एक्स स्क्वायर माइनस सात एक्स प्लस तीन बराबर जीरो, क्योंकि ये मानक रूप में ही है इसलिए हमें इसको A x square plus B x plus C बराबर जीरो के रूप में लाने की कोई जरूरत नहीं है, पहले से ही है। अब देखिए जो चरण मैंने आपको बताए थे उनका हम क्या करते हैं, अनुसरण करते हैं और हल देखिए किस तरीके से आपके पास आता है, ठीक है। तो पहला चरण क्या था, अचर पद का पक्षांतरण करते हैं। तो चरण एक में हम करेंगे अचर पद का पक्षांतरण, तो माइनस सात एक्स बराबर ज़ीरो माइनस तीन हो गया। क्या किया है हमने, अचर पद का पक्षांतरण करा है, पक्षांतरण करने पर हमें ये मिला है, ठीक है। आगे बात समझ में बच्चों। दूसरा चरण क्या था, एक्स स्क्वायर के गुणांक का भाग लगाना। इसका मतलब ये है कि एक्स स्क्वायर का गुणांक एक होना चाहिए, यहाँ गुणांक दो है इसलिए हम इसका भाग लगा देते हैं। तो देखिए दो एक्स स्क्वायर सभी पदों में लगाइए, दो एक्स स्क्वायर बटे दो माइनस अपनी जगह सात एक्स अपनी जगह ये बटे में दो, ज़ीरो माइनस तीन माइनस तीन होता है और इसमें भी हमने दो का भाग लगा दिया है। तो हमने क्या किया है, एक्स स्क्वायर के गुणांक का, गुणांक का क्या करेंगे बच्चों हम, गुणांक का भाग देने पर हमें ये मिला है। दूसरा चरण हमने कर लिया है कंप्लीट, एक्स स्क्वायर के गुणांक का भाग लगा दिया है। क्या मिला आपको, मिल गया एक्स स्क्वायर, दो से दो कट गया, ये मिल गया सात बटे दो एक्स बराबर माइनस तीन बटे दो, ठीक है। अब क्या करते हैं बच्चों हम हम करते हैं x के गुणांक के आधे का वर्ग दोनों तरफ जोड़ते हैं। तो यहाँ देखिए एक्स स्क्वायर माइनस सात बटे दो एक्स, यहाँ हम जोड़ देंगे इसका वर्ग, और इधर आपके पास क्या आया बच्चों, इधर आपके पास आया है माइनस तीन बटे दो, तो माइनस तीन बटे दो यहाँ है और यहाँ भी हम जोड़ देंगे इसका वर्ग। ये क्या है बच्चों, किसका वर्ग जोड़ना है हमें, x के गुणांक के आधे का वर्ग। तो x का गुणांक कितना है, x का गुणांक देख लीजिए माइनस सात बटे दो है, इसका आधा कर देंगे तो ये हो जाएगा माइनस सात बटे चार, इसका वर्ग हम क्या कर लेंगे, दोनों तरफ जोड़ देंगे। तो जोड़िए बच्चों इसका वर्ग दोनों तरफ, तो माइनस सात बटे चार का वर्ग आप दोनों तरफ जोड़ दीजिए। तो हमने क्या किया है, x के गुणांक के आधे का, आधे का वर्ग दोनों पक्षों में जोड़ने पर हमें ये प्राप्त हुआ है। दोनों पक्ष कौन से, एल एच एस और आर एच एस, दोनों पक्षों में जोड़ने पर जब आपने दोनों पक्षों में x के गुणांक के आधे का वर्ग जोड़ा तो आपको ये मिला। ये मिलने का मतलब आपको LHS में एक पूर्ण वर्ग मिलता है। देखिए बच्चों, ए स्क्वायर यानी कि x का स्क्वायर प्लस टू ए की जगह x और b की जगह कितना है? माइनस सात बटे चार प्लस माइनस सात बटे चार का होल स्क्वायर। देखिए मध्य पद जो लिखा हुआ है माइनस सात बटे दो, ये भी यही लिखा हुआ है। प्लस माइनस क्या हो जाएगा? माइनस दो से चार कट जाएगा, माइनस सात बटे दो ही आ जाएगा। तो हमने समीकरण को बदला नहीं है, हमने सिर्फ किस रूप में लिखा है? A square plus two A B plus B square के रूप में लिखा है। और आगे यहाँ पर आपके पास है माइनस तीन बटे दो प्लस माइनस सात का स्क्वायर उनचास और चार का स्क्वायर कितना? सोलह बच्चों, ठीक है। उनचास बटे सोलह समझ में आ गया। ये पूरी चीज़ आपको मिल गई है A square plus two A B plus B square जैसी। तो ये हो जाएगा ए प्लस बी, बी का मतलब माइनस सात बटे चार का होल स्क्वायर। और इधर देखिए बच्चों एलसीएम आ गया सोलह, दो का भाग सोलह में लगाएंगे आठ बार, आठ को माइनस तीन से गुणा करेंगे तो कितना आ जाएगा चौबीस, और ये प्लस का कितना उनचास बच्चों, ठीक है। अब आप क्या करते हैं, आप बोलते हैं अगले बार हम करेंगे नेक्स्ट स्टेप में दोनों पक्षों में, दोनों पक्षों में वर्गमूल लेने पर, या दोनों और क्या लेंगे हम, वर्गमूल लेने पर क्या आएगा। देखो बच्चों वर्गमूल लेने पर आपके पास इधर तो बच जाएगा x minus सात बटे चार प्लस माइनस क्या हो गया माइनस, इधर आ जाएगा आपके पास प्लस माइनस, क्योंकि हमने दोनों तरफ क्या लिया है, वर्गमूल लिया है। रूट ऑफ यानी कि वर्गमूल किसका, उनचास में से चौबीस गया तो कितना बच गया पच्चीस बटे सोलह बच्चों, ठीक है। अर्थात आपके पास आ गया है x बराबर सात बटे चार, ये माइनस का सात बटे चार आर एच एस में जाएगा तो प्लस का सात बटे चार प्लस माइनस पच्चीस का रूट पाँच और सोलह का रूट चार, ठीक है। इतना करने के बाद में आप क्या करेंगे, प्लस साइन लेने पर, देखो बच्चों प्लस साइन लेने पर तो x बराबर आपके पास जाएगा सात बटे चार प्लस पाँच बटे चार, सात और पाँच कितना बारह बटे चार अर्थात तीन, और माइनस साइन लेने पर आपके पास आ जाएगा x बराबर सात बटे चार माइनस पाँच बटे चार, अर्थात सात में से पाँच गया तो दो बटे चार, और दो बटे चार का मतलब हो गया एक बटे दो। ठीक है बच्चों, एक बार आप धनात्मक साइन लेंगे, एक बार ऋणात्मक साइन लेंगे, तो ये चीज़ आपको समझ में आ गई है। अब आपको क्या करना है, श्रीधर आचार्य विधि का प्रयोग करके भी क्या करना है, मूल निकालने हैं, हल निकालने हैं, और फिर सत्यापित करना है कि क्या यही मूल आते हैं, तीन और एक बटा दो ही आते हैं। तो उसके लिए देखिए बच्चों, सबसे पहले सबसे पहले आप लिख लीजिए, अब दूसरी विधि क्या है? श्रीधर आचार्य विधि। श्रीधर आचार्य विधि से हम निकालते हैं और हम क्या करते हैं बताओ? श्रीधर आचार्य विधि में मैंने आपको क्या बताया था? जो भी आपको समीकरण दे रखा है, समीकरण क्या दे रखा है आपको? दो एक्स स्क्वायर माइनस सात एक्स प्लस तीन बराबर ज़ीरो, दो एक्स स्क्वायर माइनस सात एक्स, दो एक्स स्क्वायर माइनस सात एक्स प्लस तीन बराबर ज़ीरो। इसकी तुलना हम कर लेते हैं मानक द्विघात समीकरण से, लिखेंगे भी ऐसे ही समीकरण, इसकी तुलना A x square plus B x plus C बराबर ज़ीरो से करने पर ए तो आपको मिल गया है दो, बी बच्चों मिल गया है माइनस सात तथा सी क्या हो है, सी यहाँ पर है तीन। ए बी और सी आपको पता है, ए एक्स स्क्वायर का गुणांक है, बी एक्स का गुणांक है और सी अचर पद है। अब हम द्विघाती सूत्र का प्रयोग करेंगे। द्विघाती सूत्र कौन सा है? द्विघाती सूत्र x बराबर minus b plus minus root of b square minus four A C upon two A से। इस सूत्र का प्रयोग करके हल निकालना ही क्या है बच्चों, श्रीधर आचार्य की विधि है। और यहाँ x बराबर आ जाएगा माइनस बी, बी का मतलब कितना है बच्चों, आ, ये हो जाएगा b का मतलब है माइनस सात, ये माइनस सूत्र वाला है, ये b के मान वाला माइनस है, प्लस माइनस ये भी बच्चों प्लस है, रूट ऑफ बी स्क्वायर यानी कि माइनस सात का स्क्वायर माइनस फोर, ए का मतलब कितना है दो और सी का मतलब कितना है तीन बटे दो ए, ए का मतलब कितना है बच्चों दो। यहाँ से x बराबर आपके पास आ जाएगा सात प्लस माइनस सात का स्क्वायर उनचास माइनस कितना चौबीस बटे कितना बच्चों चार। और आगे देखिए ये हो जाएगा x बराबर सात प्लस माइनस पच्चीस बटे चार, अर्थात x बराबर आ जाएगा सात प्लस माइनस पाँच बटे चार। एक बार बच्चों आप क्या लेंगे, धनात्मक लेंगे और एक बार क्या लेंगे, ऋणात्मक साइन लेंगे। तो प्लस साइन लेने पर तो x बराबर आ जाएगा सात प्लस पाँच बटे चार, सात और पाँच बारह बटे चार, अर्थात x बराबर तीन आ गया। और माइनस साइन लेने पर x बराबर आ जाएगा सात माइनस पाँच बटे चार, अर्थात x बराबर दो बटे चार और x बराबर कितना एक बटे दो बच्चों। तो क्या पहले भी हमारे पास तीन और एक बटे दो ही मूल आए थे? तो हमने देखा दोनों विधियों से जो समीकरण के मूल क्या होते हैं, समान प्राप्त होते हैं। अतः हम लास्ट में लिख देंगे, अतः समीकरण कितना था? दो एक्स स्क्वायर माइनस सात एक्स प्लस तीन बराबर ज़ीरो के अभिष्ट मूल। अभिष्ट मूल क्या है बच्चों? एक तो हमारे पास है तीन और एक कितना है? एक बटे दो। ठीक है, तो हमने सत्यापित कर लिया है। वापस से समझ लीजिए, पूर्ण वर्ग विधि क्या है। समीकरण होगा A x square plus B x plus C बराबर ज़ीरो जैसा। सबसे पहले अचर पद का पक्षांतरण करेंगे, फिर एक्स स्क्वायर के गुणांक का भाग लगाएँगे, फिर एक्स के गुणांक का आधा करेंगे, उस आधे का वर्ग दोनों तरफ जोड़ देंगे। एल एच एस में आपके पास एक पूर्ण वर्ग मिलेगा, फिर आप दोनों वर्ग दोनों तरफ क्या लेंगे, वर्गमूल लेंगे, वर्गमूल लेके हल करेंगे तो एक्स का मान प्राप्त हो जाएगा। ये कौन सी विधि है? पूर्ण वर्ग विधि है। अगर आप डायरेक्ट इस सूत्र का प्रयोग करते हैं, किस सूत्र का? द्विघाती सूत्र, x बराबर minus b plus minus root of b square minus four a c upon two a का, तब आप कौन सी विधि का प्रयोग कर रहे हैं? श्रीधर आचार्य विधि का प्रयोग कर रहे हैं, प्रयोग कर रहे हैं। और देखिए बच्चों, एक इंपॉर्टेंट बात हमने क्या सीखी कि जो भी द्विघात समीकरण है उसके मूलों का अस्तित्व होगा यदि और केवल यदि b square minus four a c क्या है, धनात्मक या ज़ीरो है। B square minus four a c को हम क्या बोलते हैं? डी बोलते हैं। इसका इंग्लिश में नाम है डिस्क्रिमिनेंट और हिंदी में हम इसको बोलते हैं विविक्ति कर। ठीक है बच्चों, आज के वीडियो में इतना ही। मिलते हैं अगले पार्ट में, तब तक के लिए आप प्रयास करते रहिए, दोहराते रहिए, जो भी मैंने सिखाया उसकी प्रैक्टिस करते रहिए। धन्यवाद।
बच्चों, आज हमने पढ़ा है कक्षा नौ में हिंदी व्यवहारिक व्याकरण विषय में निबंध लेखन व कक्षा दस में गणित विषय में बहुपद अध्याय से द्विघात समीकरण भाग आठ। बच्चों, कल हम पढ़ेंगे कक्षा नौ में अंग्रेजी विषय में बुक बीहाइव से द साउंड ऑफ म्यूजिक भाग एक व दो व कक्षा दस में संस्कृत व्याकरण विषय में समास भाग एक व दो।
बच्चों, हमारे इस कार्यक्रम के कंटेंट पार्टनर हैं मिशन ज्ञान तथा इस कार्यक्रम में तकनीकी सहयोग UNICEF, Sterlite, Aid India Foundation एवं पिरामल फाउंडेशन द्वारा प्रदान किया जा रहा है।
बच्चों, आपको यह कार्यक्रम कैसा लगा? अपने सुझाव अवश्य दें। कार्यक्रम से संबंधित आपके सुझाव हमें ईमेल और डाक द्वारा भेज सकते हैं। हमारा ईमेल एड्रेस है feedback dot Shiksha Darshan two zero two one at the rate Gmail dot com और डाक का पता है निदेशक Rajasthan राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद, 111 सहेली मार्ग, सहेलियों की बाड़ी के सामने, Udaipur three one three double zero one.